Welcome to Tech Hover channel दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे Samsung Galaxy Z Fold 3, Z Flip 3 और Samsung Watch 4 का ऑफिशियल लुक, और साथ ही आपको बताएंगे Samsung Galaxy S21 FE की फुल इंफॉर्मेशन। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहें और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों इस फोटो में आप देख सकते हैं Samsung Z Fold 3 और Z Flip 3 का ऑफिशियल लुक। मेरे ख्याल से यह Z Flip 3 5G smartphone दिखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। इसकी बैक साइड डिस्प्ले भी इस बार थोड़ी सी बड़ी है और पीछे की तरफ दो कैमराज लगे होंगे, जिनमें से एक वाइड एंगल और दूसरा अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस होगा। और इस फोटो में Samsung Z Fold 3 की डिटेल इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं, जिसमें पीछे की तरफ तीन कैमराज लगे होंगे। दोस्तों S21 Ultra और Note 20 Ultra की तरह इसमें ज्यादा बड़ा कैमरा बम्प नहीं देखने को मिलेगा और इसके साइड में पावर बटन के ऊपर ही फिंगरप्रिंट सेंसर लगा होगा और पहली बार आपको फोल्ड सीरीज में एस पेन का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और यह एस पेन बिल्कुल नए तरीके से डिजाइन किया गया है ताकि इसकी डिस्प्ले को कोई नुकसान ना पहुंचे। इस फोटो में आप सेल्फी कैमरा आसानी से देख सकते हैं। पहले कुछ लीक आए थे जिनके हिसाब से अंदर की स्क्रीन पर इन डिस्प्ले सेल्फी कैमरा होने वाला था, लेकिन अब यह होगा कि नहीं इसके बारे में अभी कुछ कंफर्म नहीं कह सकते। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Samsung Galaxy Watch 4 के बारे में। इस बार इसमें आपको बहुत ही ज्यादा कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि सिल्वर, ब्रॉन्ज, ब्लैक, व्हाइट और साथ ही अलग-अलग कलर के स्ट्रेप भी चूज कर सकते हैं। और इस फोटो में आप देख सकते हैं कि इसका official name Galaxy Watch 4 ही होगा और इसकी स्क्रीन पर इस बार आपको बहुत ही कम बेजल्स देखने को मिलेंगे और इसके ऊपर लगी होगी गोरिल्ला ग्लास डी एक्स प्लस की प्रोटेक्शन। यह दो साइज में आएगी, एक 40 मिलीमीटर और दूसरी 44 मिलीमीटर। और हमेशा की तरह यह वॉच वाटरप्रूफ भी होगी। अब दोस्तों कमेंट करके बताएं कि आपको इनमें से कौन सा कलर बेस्ट लगा। और दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं Samsung Galaxy S21 FE के बारे में। आप में से कुछ इन लीक्स को सुनकर शायद खुश नहीं होंगे, क्योंकि कोरियन मीडिया के हिसाब से S21 FE के लॉन्च को पोस्टपोन किया जा सकता है। कुछ लीक्स के हिसाब से यह स्मार्टफोन सिर्फ यूनाइटेड स्टेट और यूरोप में ही लॉन्च किए जा सकते हैं। हालांकि सैमसंग साउथ कोरियन कंपनी है, लेकिन वहां पर भी यह फोन लॉन्च नहीं हो रहा है। दोस्तों आपको पता ही है कि पेंडेमिक दौर चल रहा है, इसकी वजह से प्रोसेसर की मैन्युफैक्चरिंग में काफ़ी प्रॉब्लम्स आई है। और पहले तो सैमसंग ने इस स्मार्टफोन को लॉन्च करना बिल्कुल ही कैंसिल कर दिया था, लेकिन इसकी पॉपुलैरिटी को देखते हुए सैमसंग ने इसको कुछ कंट्रीज में लॉन्च करने की सोची है। तो दोस्तों इसी तरह के लीक सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।